ये एक हास्य कहानी है, यानी कि हंसने वाला, ठीक है? चंदूलाल को तैरना नहीं आता था। उन्होंने कसम ली थी कि जब तक वो ठीक से तैरना नहीं सीख जाएगा, पानी में कदम नहीं रखेगा। सावन का दिन था, गंगा नदी खूब उफान थी। चंदूलाल के मित्र मटकनाथ ब्रह्मचारी ने कहा, चलो चंदूलाल, तुमको तैरना सिखा दे। चंदूलाल ने कहा, मैंने कसम की है कि जब तक मैं तैरना नहीं आए, मैं पानी में पैर भी नहीं रखूँगा। अरे, ऐसा भी क्यों हो सकता है? बिना पानी में उतरे तुम तैरना नहीं सीख सकते, मटकानाथ ने कहा। फिर ब्रह्मचारी ने कहा, जब जिद छोड़ो और चलो गंगा जी में। चंदूलाल को लेकर मटकानाथ ब्रह्मचारी गंगा जी पहुंचकर बोले, वो बोर्ड देखो, डूबते को बचाने वाले को पाँच सौ रुपये इनाम, आज्ञा से जिलाधिकारी। ऐसा उन्होंने बोर्ड पर लिखा हुआ उसको पढ़ाया। अब तुम नदी में उतरो और ज़ोर ज़ोर से चिल्लाओ, बचाओ बचाओ, मैं आके तुम्हारे यानी कि तुमको बाहर निकाल दूँगा और दोनों लोग इनाम की रकम आधी आधी बांट लेंगे। चंदूलाल को आइडिया पसंद आया। वो उतर गए पानी में। घुटने तक पानी में जाते ही ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे, अरे डूब गया, बचाओ बचाओ। मटका नाथ ब्रह्मचारी ने आँखें दिखाते हुए कहा, अबे चुप कर, कोई घुटने तक पानी में डूबता है क्या? अरे और आगे जाओ, इनाम की रकम नहीं चाहिए क्या? ऐसा बोलता है। तो चंदूलाल डरते डरते आगे बढ़े और गले तक पानी हो जाने पर फिर से चिल्लाने लगे। मटका नाथ ब्रह्मचारी ने आँखें ततेरी और कहा, अरे आगे मैं हूँ ना, क्यों डरते हो? इस तरह दो तीन बार चंदूलाल पानी में बहुत आगे तक चला गया और डूबने की कोशिश करे। अरे मैं सच में गुड़ गुड़ डूब रहा हूँ, बचाओ। मटका नाथ ब्रह्मचारी ने कुछ नहीं कहा और नदी के किनारे मुस्कुराते रहे। अब चंदूलाल की साँसें छूटने लगी। ज़ोर ज़ोर से चिल्लाया, अरे कमीने क्या कर रहा है, जल्दी बचाओ। क्या तुम्हें पाँच सौ रुपये नहीं चाहिए? मटका नाथ ब्रह्मचारी ने उंगली से और उंगली से इशारे करते हुए बोलता है कि पहले वाले बॉर्डर के दूसरी तरफ़ लगा हुआ था उस पर कि तैरते लाश को निकालने वाले को एक हज़ार रुपये इनाम में मिलेगा, जिला अधिकारी। तो इसीलिए वो अपने दोस्त को धोखा देकर से मरवाना चाहता था और एक हज़ार रुपये ले।